गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम सभी निबंध करेंगे और निबंध का हमारा टॉपिक है स्वस्थ जीवन में योग की भूमिका या योग का महत्व। हमारा जो जीवन है उसमें योग का क्या महत्व है। आजकल की ये जो हमारी इतनी व्यस्त लाइफ है जिसमें बहुत सारी दिन प्रतिदिन बीमारियाँ पड़ रही हैं और उसी में हम अब उसके योग का महत्व बताएँगे। तो सबसे पहले योग क्या है, इसका परिचय इसके बारे में जान लेते हैं। योग शरीर, मन और आत्मा को नियंत्रित करने में मदद करता है। नियंत्रित मतलब उसको नियंत्रण में रखता है, हमारे मन को, हमारे आत्मा को और हमारे शरीर को। यह हमारे मानसिक, शारीरिक स्वास्थ्य को बनाए रखता है। ये हमारे क्या मानसिक क्या हमारे जो मन का, हमारा मन है और हमारा शरीर है, इसकी स्थिति को, इसके स्वास्थ्य को ठीक करता है तथा ये हमें प्रकृति से जोड़ता है। प्रकृति मतलब इसे नेचर या भगवान से हमें जोड़ता है। योग के साधन, योग के कौन कौन से साधन हैं? योग का अर्थ है जुड़ना। यह एक संस्कृत शब्द युज से आया जिसका अर्थ है एकजुट होना, सब एक साथ होकर एकजुट या एक जगह एकत्रित हो। योग के जनक, योग के जनक कौन है? ऋषि पतंजलि को योग का जनक कहा जाता है। किसे कहा जा रहा है? किसे कहा जाता है योग का जनक? पतंजलि को। योग के लाभ, योग के लाभ निम्नलिखित हैं। ये हमारे शरीर, यह हमारे लचीलेपन में सुधार करता है। लचीलेपन हम मतलब अपनी बॉडी को जहाँ से ये मुड़ती है वहाँ से अब दिक्कत होती है तो उस दिक्कत को भी हमारी प्रॉब्लम को दूर करता है। ये हमारी ताकत बढ़ाता है, ये हमारे तनाव को कम करता है। आजकल हम लोग बहुत व्यस्त और बहुत ज़्यादा परेशान रहते तो ये जो हमारा तनाव है इसे भी योग कम करता है। ये हमारी मांसपेशियों और हड्डियों को मजबूत बनाता है। योग से क्या हमारी हड्डियाँ और मांसपेशियाँ क्या बहुत ज़्यादा मजबूत होती हैं। यह पाचन को दुरुस्त रखता है और बीमारियों को दूर रखता है। जब हम योग करते हैं तो योग से क्या हमारी डाइजेशन, पाचन की जो प्रक्रिया है वो बहुत अच्छी रहती है और बहुत और बहुत सी बीमारियों से हम दूर रहते हैं। योग के सिद्धांत, योग के क्या क्या सिद्धांत होते हैं? उचित व्यायाम या आसन, शरीर को स्वस्थ, मजबूत और लचीला बनाए रखना आवश्यक है। जब भी हम कोई भी व्यायाम या योग करते हैं तो सबसे पहले हमें अपने शरीर को मजबूत और लचीला बनाए रखना आवश्यक है। उचित सांस लेना, प्राणायाम, यह हमें सिखाता है कि कैसे सही तरीके से सांस लें। प्राणायाम हमें क्या सिखाता है कि किस तरह से हम अब सांस को लें। उचित विश्राम, उचित विश्राम भी हमें सिखाता है। उचित आहार और पोषण भी हमें, सकारात्मक सोच और ध्यान, हमें अपनी सोच हमेशा सकारात्मक रखनी चाहिए। ये हमारे योग के सिद्धांत हैं।
निष्कर्ष, योग भारत का एक पुराना अनुशासन है। पहले का योग को एक अनुशासन माना जाता था। इसमें श्वास तकनीक के व्यायाम और ध्यान का उपयोग किया जाता है। यह स्वास्थ्य को बेहतर बनाता है और 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी मनाया जाता है। हम योग दिवस कब मनाते हैं? पूरे विश्व में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। धन्यवाद।